एक तरफ नाजिया है और दूसरी तरफ उसका शोहर शेख वली नाजिया निकाह से आजाद होना चाहती है लेकिन शोहर को न तलाक मंजूर है न खुला देने पर राजी है खुफिया कैमरे की इस पूरी बात्चीक को देखने से पहले नाजिया की कहानी को समझते हैं जो रिष्टा अज आखरी मुकाम पर खड़ा है पांच बरस पहले एक खुबसूरत मोड से शुरुआ था अच्छली मेरी शाधिक 2012 में सिकिंद्रबाद पैटनी में कोट मैरेज हुए अच्छली मेरा मैरेज लॉव मैरेज है तो मैं अच्छा रख ले तुम तुमा को जैसा तुमारे पैरेंट्स रख ले न मैं भी वैसी रख तूँ शेख वली ओटो चलाता था और नाजिया पड़ी लिखी थी सोचा था नौकरी करेगी तो मिल बाट कर इज़त से गुजारा हो जाएगा लेकिन ये सपना एक साल में ही चकना चूर हो गया इधर नाजिया ने नौकरी शुरू की और उधर शोहर ने कमाना बन कर दिया पैसों की तंगी में जिंदगी से समझोते होने लगे शोहर को नाजिया की कमाई रास आ गई लेकिन नाजिया को शोहर की आराम तल भी गवारा न हुई वक्त बीता हालाद बिगड़े तो नाजिया अपने घर लोटाई दोनों को अलग रहते लंबा वक्त बीत गया नाजिया अब जिंदगी की नई शुरुवात चाहती है नया घर बसाना चाहती है लेकिन शोहर जिद परड़ा है ना तलाब देने पर राजी तो खुला देने पर मैं बली खुला दे दो तो मेरे लाइफ में कुछ भी सट कर लेटी तो तुम के भी कर लो मैं तो साइन दे creep हो लेकिन शरीया कानून में आजादी का हर अधिकार सिर्फ शोहर के पास है